इधर जबलपुर के बरेला थानांतर्गत आने वाली गौरचौकी के गांव महगवां से लगी नहर में एक युवक की लाश उतराती देख क्षेत्र में दहशत मच गई। नहर में युवक का शव पड़े होने की जानकारी ग्रामीणों ने स्थानीय पुलिस को दी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने बड़ी मुश्किल से नहर से उक्त युवक का शव बाहर निकलवाते हुए शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल मेडिकल भिजवाया। पुलिस से प्राप्त जानकारी अनुसार शंकर नगर माढ़ोताल निवासी 24 वर्षीय अनिकेत असाटी नीमखेड़ा स्थित महात्मा गांधी कॉलेज में बीएचएमएस के तृतीय वर्ष की पढ़ाई कर रहा था। 13 तारीख को वह घर से कॉलेज जाने के लिए निकला था, जिसके बाद वह घर नहीं पहुंचा। परिजनों की काफी खोजबीन के बाद भी जब अनिकेत का कुछ अता पता नहीं चला तब परिजनों द्वारा गुमशुदगी की रिपोर्ट गौरचौकी में दर्ज करवाई गई, जिसके बाद आज उसका शव महगवां से लगी नहर में उतराता मिला। मृतक कॉलेज में हो रहे कार्यक्रम में शामिल होने पहुंचा था। परिजनों के मुताबिक अनिकेत 13 तारीख की सुबह घर से अपने कॉलेज में हो रहे गाने बजाने के प्रोग्राम में शामिल होने की बात कहकर अपनी मोटरसाइकिल से निकला था। वहीं शाम होने पर जब वह घर नहीं पहुंचा तो घर वालों ने उसकी खोजबीन अपने स्तर पर शुरू की, पर उसका कुछ पता नहीं चल सका, जिसके बाद आज उसकी लाश मिलने की खबर पुलिस द्वारा परिजनों को दी गई। नहर में शव के साथ मिली मोटरसाइकिल महगवां से लगी बरगी नहर में आज दिन में क्षेत्र के कुछ ग्रामीणों को नहर में युवक की लाश के साथ एक मोटरसाइकिल दिखाई दी। ये कुछ सही नहीं है ना। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस द्वारा शव के साथ मोटरसाइकिल क्रमांक M P two zero Z C four zero eight eight भी नहर से बाहर निकलवाई गई। जांच उपरांत पुलिस को मोटरसाइकिल मृतक की होना पाया गया। परिजनों ने आशंका जताई है, घर से कॉलेज का कहकर निकले 24 वर्षीय अनिकेत की अचानक हुई मौत से जहां परिजन सदमे में हैं, तो वहीं परिजनों का यह भी कहना है कि उनके साथ कोई ना कोई अनहोनी हुई होगी, नहीं तो उनका बेटा कॉलेज से घर आता, पर वह यूं अचानक कैसे घर वापस ना आते हुए नहर में क्या करने चला गया, इसकी जांच होना चाहिए। गौरचौकी पुलिस की माने तो शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल मेडिकल भिजवा दिया गया है। वहीं पोस्टमार्टम आने के बाद ही स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। जांच में जो भी तथ्य पाया जाएगा उसके अनुसार वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।